हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक रेक्टेंगल की शेप बना रही है, काफी लंबाई में यहाँ पर इनकी हथेली जो एक रेक्टेंगल की शेप बना रही है और इंडिकेट करती है काफी ज्यादा एनालिटिक टाइप की पर्सनैलिटी को। फिंगर्स की लेंथ भी यहाँ पर काफी अच्छी है और फिंगर्स के ऊपर मुझे काफी सारी आड़ी रेखाएं भी नजर आ रही हैं। इस तरह की आड़ी रेखाएं फिंगर्स के ऊपर होना व्यक्ति को अग्रेसिव नेचर का बनाती हैं। आप देख सकते हैं जो मैं रेखाएं अभी ड्रॉ कर रहा हूं, कुछ इस तरह की रेखाएं यहाँ पर होना थोड़ा सा स्वभाव अग्रेसिव करती हैं व्यक्ति का, और इस तरह की रेखाएं होने से व्यक्ति अपने खास फ्रेंड्स के साथ या रिलेटिव्स के साथ भी कई बार मनमुटाव कर बैठता है। उसके अलावा कुछ हल्की सीधी खड़ी रेखाएं भी मौजूद हैं जो बैलेंस करने का काम करेंगी। और अगर हम लेंथ की बात करें तो यहाँ पर फिंगर्स की लेंथ में गुरु फिंगर की लेंथ काफी अच्छी है जो लगभग सूर्य फिंगर की लेंथ के इक्वल पहुंच रही है। एक अच्छी लंबाई में होना गुरु फिंगर का यहाँ पर इंडिकेट करता है काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज को। लीडरशिप क्वालिटीज काफी अच्छी रहेंगी और साथ ही साथ यहाँ पर इनकी सूर्य फिंगर की लेंथ भी अच्छी है जो क्रिएटिविटी को इंडिकेट करती है। काफी अच्छी क्रिएटिविटी इनके भीतर रहने वाली है। और इवन इनकी शनि फिंगर की लंबाई भी काफी अच्छी है। शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है और काफी थिकनेस के साथ एक लंबाई में Shani finger hard working type की नेचर इन्हें देने वाली है, काफी हार्ड वर्किंग नेचर रहेगी। और मरकरी फिंगर यहाँ पर थोड़ी शॉर्ट और लो सेट होती हुई आप देख सकते हैं, यहाँ से थोड़ा सा लो सेट होता हुआ माउंट और थोड़ी सी टिल्टेशन है मरकरी फिंगर में, लेकिन लंबाई में अच्छी होने की वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स एवरेज लेवल के रहेंगे और थोड़ी सी शाई नेचर रहने के चांसेस रहेंगे। ओवरऑल फिंगर्स काफी थिक हैं इनकी और कुछ गांठदार दिखाई दे रही हैं, हल्के गैप्स भी नजर आ रहे हैं फिंगर्स के बीच में। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के गैप्स फिंगर्स के बीच में होना इंडिकेट करता है व्यक्ति की इंडिपेंडेंट टाइप की पर्सनैलिटी को, इंडिपेंडेंट टाइप की नेचर को। ओवरऑल यहाँ पर फिंगर्स की थिकनेस अच्छी एनर्जी और स्टैमिना शो कर रही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को, और उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी लाइंस को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं, कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है जिसमें आप देख सकते हैं इनके सभी माउंट्स हाई सेट हैं और मरकरी माउंट थोड़ा सा लो सेट होता हुआ, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स एवरेज लेवल के रहते हैं और थोड़ी शाई नेचर रहती है। अदरवाइज अगर बाकी माउंट्स को देखा जाए तो काफी अच्छी स्पेस सभी माउंट्स को यहाँ पर मिलती हुई। और इनकी जो गुरु माउंट है यहाँ पर काफी उभरा हुआ, बाकी माउंट्स के साथ अगर हम कंपेयर करते हैं तो बृहस्पति माउंट प्रोमिनेंट नजर आ रहा है। यह जो एरिया है बृहस्पति माउंट का बिल्कुल उभरा हुआ और एक प्रोग्रेस लाइन यहाँ पर मुझे ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। गुरु माउंट का उभरा हुआ होना इंडिकेट करता है काफी अच्छी नॉलेज को, काफी अच्छी फैमिली हैप्पीनेस को, और इस तरह की प्रोग्रेस लाइन व्यक्ति को लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस भी दिलवाती है। उसके साथ साथ यहाँ पर यव का चिन्ह इनके हाथ में बिल्कुल क्लियर बनता हुआ आप देख सकते हैं, एक पूरी तरह से आई का चिन्ह बनता हुआ, इस तरह का बुद्धाज आई का चिन्ह जिनके भी हाथ पर बनता है, ऐसे व्यक्ति अपनी लेटर एज में चलकर काफी ज्यादा स्पिरिचुअल हो जाते हैं। और या साथ में गुरु माउंट भी प्रोमिनेंट हो और दोनों चिन्ह इस तरह से बनते हुए दिखाई दें तो ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअलिटी की तरफ अट्रैक्ट हो सकते हैं। जैसे जैसे इनकी एज बढ़ती जाएगी, धर्म कर्म के कामों में इनका ध्यान बढ़ता जाएगा और इस तरह का जो एक क्लियर बुद्धाजाई का चिन्ह है व्यक्ति को सिक्स सेंस भी देता है। ऐसे व्यक्ति की इंट्यूशन पावर काफी अच्छी होती है और ऐसे व्यक्ति आने वाली किसी भी तरह की घटना, कोई अच्छी या बुरी किसी भी तरह की घटना को पहले से ही जज कर लेने में, भांप लेने में सक्षम होते हैं। तो इस तरह की इंडिकेशंस इनके हाथ में रहेंगी और बृहस्पति का यहाँ पर स्ट्रांग होना इनके लिए काफी बेनिफिट रहने वाला है। आगे बात करते हैं शनि माउंट की। शनि और सूर्य माउंट यहाँ पर थोड़े से दबते हुए नजर आ रहे हैं। आप देख सकते हैं यह जो एरिया है इनके हाथ का, वह इस माउंट के अकॉर्डिंग अगर आप देखें तो आपको अंदर की तरफ दबता हुआ नजर आएगा और साथ ही साथ यहाँ पर पार्शियल गर्डल ऑफ वीनस की फॉर्मेशन भी नजर आएगी। कुछ इस तरह की जो अर्ध चंद्रमा की आकृति है यहाँ पर आप देख सकते हैं, दोनों तरफ से आपको इस तरह की आकृति नजर आएगी जो एक अधूरा गर्डल ऑफ वीनस है। गर्डल ऑफ वीनस पूरा कुछ इस तरह से होता है जैसे यह एक कंप्लीट गर्डल ऑफ वीनस बन रहा है। अगर किसी के हाथ में ऐसा कंप्लीट गर्डल ऑफ वीनस बने तो यह बहुत बेनिफिक रहता है। ऐसे व्यक्ति के अंदर वीनस की खूबियां होती हैं, शुक्र के प्रभाव ज्यादा रहते हैं, आर्टिस्टिक क्वालिटीज होती हैं। अगर ये कंप्लीट बनता है तो व्यक्ति को बहुत लाभ देता है, लेकिन अगर यह अनकंप्लीट बनता है तब भी कुछ इस तरह की चीजें रहती हैं, कामुकता अधिक रहती है, अट्रैक्शन रहता है ऑपोजिट सेक्स के प्रति, और इस तरह का गर्डल ऑफ वीनस बनने से व्यक्ति का एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की तरफ तो झुकाव रहेगा, लेकिन साथ ही साथ यह व्यक्ति की नेचर को मूडी बनाएगा। मूडी टाइप की नेचर, अचानक से मूड का ऑफ होना, अचानक मूड अच्छा हो जाना, कुछ इस तरह की दिक्कतों का भी व्यक्ति को लाइफ में सामना करना पड़ेगा। ओवरऑल शनि माउंट का यहाँ पर दबा हुआ होना व्यक्ति को मेहनत करवाता है, लाइफ में काफी स्ट्रगल रहती है। यह जो एरिया है यह शनि का एरिया है जो यहाँ पर मुझे बिल्कुल क्लियरली अंदर की तरफ डिप्रेस नजर आ रहा है, जिस वजह से लाइफ में काफी स्ट्रगल रहेगी इनके। और अगर शनि रेखा भी साथ दे तो कुछ स्ट्रगल कम हो जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शनि रेखा को जो यहाँ पर चंद्र एरिया से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा, कुछ उस इस एरिया से शनि रेखा इनके हाथ में यहाँ पर 36 की एज तक काफी क्लियर चलती हुई और उसके बाद एक और शनि रेखा यहाँ पर आगे की तरफ बढ़ती हुई। डबल यहाँ पर भाग्य रेखा बन रही है जो एक बहुत लकी चिन्ह है। स्ट्रगल के बावजूद यहाँ पर यह लाइफ में काफी गेन्स पा लेंगे क्योंकि यहाँ पर शनि रेखा जो है फेवरेबल है इनके हाथ में, जिस वजह से लाइफ में माइनर अप्स एंड डाउन्स तो रहेंगे लेकिन काफी अच्छी प्रोग्रेस तक ये पहुंच जाएंगे। और आप देख सकते हैं इवन सूर्य रेखा भी इनके हाथ में काफी स्ट्रांगली नजर आ रही है, बेशक वो हार्ट लाइन के ऊपर ही यहाँ पर सूर्य रेखा दिखाई दे रही है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा, कुछ इस एरिया में आप देख सकते हैं हार्ट लाइन के ऊपर के पोर्शन के ऊपर यहां से एक सूर्य रेखा ऊपर की तरफ बढ़ती हुई और एक लंबी और डीप कट सूर्य रेखा का होना व्यक्ति को समाज में मान सम्मान दिलवाता है। आ, काफी अच्छी क्रिएटिविटी व्यक्ति के भीतर रहती है और सोशल सर्कल को स्ट्रांग करता है इस तरह का चिन्ह। तो यहाँ पर यह चीजें रहेंगी लेकिन यह रेखा बहुत ज्यादा लंबाई में नहीं है, जिस वजह से यह सभी जो फल हैं सूर्य रेखा के, यह इन्हें ओल्ड एज यानी कि लेटर स्टेज अपनी लाइफ में तब जाकर मिलने वाले हैं, क्योंकि अगर यह रेखा बहुत अच्छी लंबाई में हो, कुछ इस तरह की रेखा हो, तब व्यक्ति को छोटी एज से ही फेम मिलना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर लेटर एज में चलकर इस रेखा के बेनिफिट्स मिलने के चांसेस रहेंगे। और अब बात करते हैं मरकरी माउंट की। मरकरी माउंट यहाँ पर दबता हुआ और अंदर की तरफ, जिस वजह से बिजनेस एक्यूमेन में थोड़ी सी दिक्कतें रह सकती हैं, कम्युनिकेशन स्किल्स थोड़ी सी वीकनेस शो कर रही हैं। और अगर देखा जाए तो एक स्ट्रांग मरकरी रेखा का अभाव भी मुझे नजर आ रहा है। यहाँ पर बहुत ज्यादा स्ट्रांग मरकरी लाइन नहीं है, लेकिन एक मरकरी रेखा हल्की यहाँ पर कुछ इस तरह की मरकरी लाइन नजर आ रही है जो कुछ ब्रोकन है, जिस वजह से बिजनेस एक्यूमन में वीकनेस रहती है और इवन हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी आने के चांसेस रहते हैं जब ब्रोकन मरकरी लाइन मौजूद हो। खासतौर से स्टमक से रिलेटेड दिक्कतें, डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स रहने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं। और आप देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन, हार्ट लाइन यहाँ आइलैंड शो कर रही है, जो एक बहुत अच्छा चिन्ह नहीं है, क्योंकि किसी भी लाइन के ऊपर अगर आइलैंड का चिन्ह बनता है तो उस लाइन को वीक कर देता है। आप देख सकते हैं इस एरिया में आपको एक आइलैंड का चिन्ह नजर आएगा और यह हार्ट लाइन थोड़ी सी शालो होती हुई यहाँ पर वीक होती हुई और आगे चलकर यह हार्ट लाइन थोड़ी सी स्ट्रेंथ में है, कुछ इस तरह की एक विष्णु सिंबल क्रिएट करती हुई। बहुत ज्यादा स्ट्रांग हार्ट लाइन मैं यहाँ पर नहीं देख पा रहा हूं, जो इनके लिए एक हेल्थ प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। आगे चलकर ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम्स और हार्ट से रिलेटेड दिक्कतें इन्हें लाइफ में आने के चांसेस रहेंगे। तो इस चीज़ से बचने के लिए प्रॉपर इन्हें एक्सरसाइज करनी होगी और अपनी डाइट का और खान पान का ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि मिडिल एज के बाद यह दिक्कतें इन्हें परेशान कर सकती हैं, क्योंकि हार्ट लाइन यहाँ पर मुझे कमज़ोर नज़र आ रही है। और आप देख सकते हैं इनकी माइंड लाइन काफ़ी शार्प है, बिल्कुल सीधी माइंड की लाइन यहाँ पर एक शार्प माइंड को इंडिकेट करती है। आप देख सकते हैं यहाँ से शुरू होती है माइंड लाइन लगभग हथेली की दूसरी तरफ़ पहुँचती हुई, जो एक बहुत अच्छी इंडिकेशन है। इस तरह की माइंड लाइन होने से व्यक्ति का माइंड काफ़ी शार्प रहता है, मेमोरी ज़्यादा होने की वजह से याददाश्त भी काफ़ी अच्छी रहती है। इसके अलावा आप देख सकते हैं माइंड लाइन और लाइफ लाइन बहुत आगे तक जुड़कर नहीं चल रही और आप देख सकते हैं दोनों के बीच में छोटी एज से ही यहाँ पर गैप नज़र आ रहा है, जो इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति अपनी छोटी एज से ही इंडिपेंडेंट हो जाता है, अपने डिसीजंस लेने शुरू कर देता है। और ओवरऑल अगर देखा जाए तो इनकी जो लाइफ लाइन है काफ़ी अच्छी लंबाई में है, बेशक माइनर इश्यूज हेल्थ से रिलेटेड रह सकते हैं, लेकिन एक अच्छी लाइफ की लाइन का होना यहाँ पर 75 से लेकर 80 तक की एज को भी इंडिकेट करता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अंदर का एरिया जो शुक्र एरिया है यहाँ पर प्रोमिनेंट है, कोई भी नेगेटिव चिन्ह मुझे इनके वीनस एरिया के ऊपर नजर नहीं आ रहा, जिस वजह से लाइफ में लगभग हर तरह की सुख सुविधाएँ यह एंजॉय कर पाएँगे। फैमिली लाइफ अच्छी रहती है जब शुक्र और गुरु माउंट अच्छे हों तो यहाँ पर अच्छी फैमिली लाइफ की इंडिकेशंस आ रही हैं। और चंद्र एरिया अगर देखा जाए तो थोड़ा सा मुझे कमजोर होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि बहुत सारी रेखाएँ चंद्र एरिया के ऊपर जो व्यक्ति के एंग्जाइटी लेवल को बढ़ाती हैं। कुछ इस तरह की रेखाएँ आप देख सकते हैं। परकशन एरिया के ऊपर ऐसी रेखाएँ होना, यह रेखाएँ व्यक्ति को एंग्जाइटी देती हैं, ट्रैवलिंग देती हैं, काफी ज्यादा शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवलिंग्स रहती हैं, लेकिन इतनी सारी रेखाएँ होने से व्यक्ति के मूड स्विंग्स की प्रॉब्लम भी व्यक्ति को होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। उसके अलावा जब अपवर्ड जाने वाली रेखाएँ मौजूद हों तो इस तरह की रेखाएँ जो ऊपर की तरफ चलती नजर आ रही हैं यह भी काफी ज्यादा हैं, या लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग को शो करती हैं, इवन विदेश यात्राएँ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं जब इस तरह की अपवर्ड जाने वाली काफी सारी रेखाएँ चंद्र माउंट के ऊपर नजर आए। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।